Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आप सभी का स्वागत है इस very important P Y Qs P G T T G T G I C की स्पेशल क्लासेस में। तो आइए देखते हैं आज की कुछ बेहतरीन प्रश्नों का संग्रह। स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले कल मैंने एक आपके सामने एक स्पेशल क्वेश्चन की ट्रिक बताई थी। आज मैं उसको पूरा सॉल्व करके बताऊंगा कि कल जो मैंने ट्रिक बताई थी उस तरीके से उस क्वेश्चन को मैं सॉल्व करके बताऊंगा कि कैसे किया जाएगा उस क्वेश्चन को। देखिए क्या था कल का क्वेश्चन। तो ये जो क्वेश्चन था कल, इसकी मैंने आपको ट्रिक बताई थी, शॉर्ट ट्रिक बताई थी, डायरेक्टली बिना कुछ सॉल्व करे आप इसको कैसे कर सकते हैं। देखिए कैसे करेंगे। आपके पास जो क्वेश्चन है वो है आपके पास greatest integer x plus greatest integer two x plus greatest integer कितना three x, okay, and plus up to up to up to up to up to up to greatest integer n into x, ठीक है ना, ग्रेटेस्ट इंटीजर एन एक्स और डिवाइडेड बाई एन का स्क्वायर। <clears throat> यस, ये कल हम लोगों ने क्वेश्चन सॉल्व किया था कि इस और इसका हमको आज आंसर निकालना है। कल मैंने इसका ट्रिक मेथड बताया था, अब मैं इसका कंप्लीट मेथड बता रहा हूँ क्योंकि बहुत स्टूडेंट्स ने कहा है कि सर इसका कंप्लीट मेथड भी क्या होता है। देखिए, इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको प्रॉपर्टी जाननी चाहिए। किस चीज़ की प्रॉपर्टी आपको जाननी चाहिए इसको सॉल्व करने के लिए? ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन की प्रॉपर्टी। तो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन की जो प्रॉपर्टी होती है वो क्या होती है? ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन की प्रॉपर्टी वो देखिए कि आप जानते हैं कि यदि कोई नंबर x होता है तो x को क्या लिखा जा सकता है? x को लिखा जा सकता है ग्रेटेस्ट इंटीजर x प्लस उसका फ्रैक्शनल पार्ट x, ठीक है ना, फ्रैक्शनल पार्ट x। तो इस तरीके से यदि मैं लिखूं ग्रेटेस्ट इंटीजर x को तो क्या लिख सकता हूं? That is equal to x minus इसका फ्रैक्शनल पार्ट x लिखा जा सकता है, ठीक है ना। <clears throat> तो इसका हम लिख सकते हैं x minus fractional part x। अब इसी चीज़ को इस्तेमाल करते हुए इसी कंसेप्ट को मैं ऊपर वाला जो फंक्शन है limit x tends to infinity, देखिए क्या लिखूंगा। पहला क्या बन जाएगा मेरे पास, x minus fractional part of x plus ये बनेगा प्लेन टू एक्स और माइनस का fractional part of two x plus three x और माइनस का fractional part of three x. ऐसे करते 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 क्या तक जाएगा, ये एन एक्स तक जाएगा, माइनस फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ कितना हो गया एन एक्स, ठीक है। ये देखिए, और अपान में क्या चल रहा है, अपान में चल रहा है एन स्क्वायर। एक चीज़ यहाँ ध्यान रखिएगा, यहाँ पे सॉरी गलती से x लिख गया है, यहाँ n जो है बदल रहा है, ओके, x जो भी होगा रियल नंबर होगा, जो भी होगा होना होगा, यहाँ पे वेरिएशन हो रहा है n में, मतलब वेरिएबल जो है वो n का है। अब आइए देखिए इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं, नेक्स्ट स्लाइड में इसको लेकर के चलते हैं, वहाँ पे इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे।
चलिए तो इसको अब देखिए सिंप्लीफाई करेंगे, किस प्रकार से ये सिंप्लीफाई होगा। देखिए एक तो सबसे पहले इसमें x के टर्म टू एक्स के टर्म है तो उनको अलग कर लीजिए, है ना। तो लिमिट क्या हो जाएगा, n tends to infinity, limit n tends to infinity. जो टर्म्स आपके हैं कौन कौन से हैं, x plus है और टू एक्स है और फिर क्या है थ्री एक्स है और फिर फोर एक्स है, ऐसे ऐसे करते करते कितने कितने बन जाएंगे, ये एन एक्स बन जाएंगे। एक तो पहली सीरीज़ आपकी ये बन गई है, ठीक है ना। दूसरी देखिए क्या बन रही है, दूसरी अगर आप माइनस साइन कॉमन ले लो तो आपके पास क्या बन रहा है, ये ब्रैकेट में चेंज कर दो नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगा। यहाँ यहाँ मैंने ब्रैकेट लगाया और ये आपके पास में है ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स, है ना, और plus greatest integer two x, ऐसे करते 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 ग्रेटेस्ट इंटीजर एन एक्स तक ये एक अलग सीरीज़ बन गई है। अब देखिए एक काम कीजिए, एन स्क्वायर इसको भी दे दीजिए और एन स्क्वायर इसको भी दे दीजिए, ठीक है। हम्म, और लिमिट भी आप चाहें तो सेपरेट कर लें, चलो मैं सेपरेट कर देता हूं। तो limit n tends to infinite. अब आपके पास देखिए यदि आप इससे x common ले लेते हैं तो आपके पास one plus two plus three plus four बनेगा, मतलब ये क्या है n into n plus one by two, n natural number का सम अपॉन में कितना आएगा एन स्क्वायर माइनस। अब देखिए आप यहाँ पे, यहाँ पे एक नई चीज़ आपको देखने को मिलेगी कि ये ग्रेटेस्ट इंटीजर x है और इसके साथ में ये नंबर लगे हुए हैं वन टू थ्री फोर। देखिए ये तो सारे के सारे क्या हैं, ये इनका इंटीग्रल पार्ट है, है ना। ये सारे के सारे जो हैं ये इनका इंटीग्रल पार्ट है, one x two x three x four x five x. तो यहाँ पर थोड़ा समझने की ज़रूरत है। तो देखिए समझने की ज़रूरत यहाँ पे ये है कि अगर मान लीजिए आपके पास x integral है सब में, तो x अगर इंटीग्रल है आपके पास में तो ये सब ऑलरेडी फ्रैक्शनल पार्ट आपको क्या दे देंगे, जीरो, क्योंकि आपको सबको पता है कि जो जैसे फ्रैक्शनल पार्ट आपको वन आ गया है तो आंसर कितना आएगा, जीरो आएगा। टू आ चुका है तो इसका कितना आएगा, जीरो, क्योंकि इंटीग्रल में तो कोई फ्रैक्शनल पार्ट आपको मिलता नहीं है। अब बट देखिए दूसरा, अगर आपको फ्रैक्शनल पार्ट में दूसरे बात करूँ कि अगर आपके पास जैसे कोई लिखा है <clears throat> वन पॉइंट जीरो वन, ओके, तो इसका फ्रैक्शनल पार्ट कितना निकलेगा, इसका फ्रैक्शनल पार्ट निकलेगा ओनली जीरो पॉइंट जीरो वन, ठीक है ना। एक चीज़ ये हो गई। और आप यदि देखें इसको, एक यदि लिखें आप जीरो पॉइंट वन, तो जीरो पॉइंट वन का फ्रैक्शनल पार्ट में खुद निकलेगा कितना, जीरो पॉइंट वन। बट यदि जीरो पॉइंट टू लिखा है तो आप इसे क्या लिख सकते हैं, इसे लिख सकते हैं two multiplied by zero point one, और जिसे लिखा जा सकता है टू बाहर करके जीरो पॉइंट वन, क्योंकि ये अल्टीमेटली क्या बनेगा, ये ये जीरो पॉइंट टू ही बनेगा, है ना। तो मतलब अगर आप फ्रैक्शनल पार्ट में इसको सॉल्व करना चाहें तो कैसे सॉल्व करना पड़ेगा, मतलब ये जो टू है, ये थ्री है, ये सब के सब कहाँ आ जाएंगे, बाहर आ जाएंगे, है ना। ये सब के सब कहाँ आ जाएंगे, ये सब के सब जो हमारे हैं ये बाहर आ जाएंगे। आइए तो इसको सॉल्व करते हैं, ये बाहर कैसे आएंगे देखिए।
आ, तो किस तरीके से सॉल्व होगा देखिए, मैं इसको सॉल्व करके बताता हूँ। देखिए आपके पास में जैसे ये है x है, तो यहाँ पर आप इसको लिमिट टेंडेंस टू इन्फिनिटी तो कर ही लो भाई, और इसके बाद में अपॉन एन स्क्वायर भी यहाँ बैठे रहेगा, इससे कोई दिक्कत नहीं हम लोग को, ये एन स्क्वायर भी रहेगा। अगर आप ग्रेटेस्ट इंटीजर, सॉरी माफ़ कीजिएगा, अगर आप फ्रैक्शनल पार्ट x common ले लें तो ये one plus two plus three plus four plus five और ये सारा का सारा जो है, ओके, ये भी किसके अंदर निकलेगा, ये सारा का सारा जो है ये फ्रैक्शनल पार्ट के अंदर ही निकल जाना कहलाएगा, ठीक है ना। ये भी फ्रैक्शनल पार्ट के ही अंदर होगा क्योंकि है तो फ्रैक्शनल पार्ट का टुकड़ा ही। ओके, तो अब इसको देखिए कैसे सॉल्व कर रहे हैं। आप यहाँ से एन स्क्वायर कॉमन ले लेंगे, limit n tends to infinity, आपने यहाँ पे x है, ओके, आपने एन स्क्वायर कॉमन ले लिया, कितना बन गया one plus one by n, और यहाँ पे है टू और ये है n square. Okay, n square से एन क्या हो गया, कैंसिल हो गया है। अब n tends to infinity put करेंगे तो यहाँ पर आपके पास में n plus n by two है ना, हम्म, ठीक है, बिल्कुल सही है, यस। तो तो ये कितना जनरेट करेगा हमारे पास, एन स्क्वायर से एन स्क्वायर कैंसिल हो गया, और अब आप लिमिट मतलब एन टेंस टू इन्फिनिटी रख देंगे तो आपके पास में ये कितना बन जाएगा, ये बन जाएगा आपके पास में finally x by two, because n tends to infinity रखने पर one plus one upon infinity यानी कि वन प्लस जीरो बन जाएगा, और ये फाइनली आपको जनरेट करके क्या देगा, एक्स बाई टू। तो ये मैं काम अगले स्टेप के लिए लिख रहा हूँ, यहाँ पे कितना आएगा, एक्स बाई टू आएगा। अब देखिए आगे minus limit n tends to infinity, यहाँ पे देखिए x है, ग्रेटेस्ट इंटीजर x है, अपॉन में एन स्क्वायर है, और यहाँ क्या चल रहा है, यहाँ ग्रेटेस्ट इंटीजर के अंदर चल रहा है one two three four five, okay, ये सारा का सारा टर्म चल रहा है। अब देखिए ये क्या होता है, ये होता है n into n plus one by two, ठीक है, n into n plus one by two ये हुआ करता है। तो <clears throat> n into n plus one by two हो गया ये। देखिए अगर हम इसको इस तरीके से लेके जा रहे हैं तो यहाँ से बहुत प्रॉब्लम हो रही है, इसलिए इसको हम थोड़ा दूसरे आइडिया से करेंगे। यहाँ पर आप इस स्टेप को इग्नोर कर दीजिए यहाँ से। तो देखिए मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पर हम कैसे करना चाहेंगे इस क्वेश्चन को। देखिए यहाँ तक तो बिल्कुल ठीक है, एक्स बाई टू आ रहा है। अब इसके बाद देखिए करना क्या है हमें, ये जो x है ग्रेटेस्ट इंटीजर x है, ग्रेटेस्ट इंटीजर टू एक्स है, ग्रेटेस्ट इंटीजर एन एक्स है, इस तरीके से। अब आप ये देखिए कि यहाँ पर वैसे चाहो तो आप इसको एक्सपेंड भी करके एन स्क्वायर एन स्क्वायर कैसे कैंसिल वगैरह हो जाएगा, वो उसमें टाइम लगेगा। और यहाँ पर ये देखिए limit n tends to infinity तो लगी हुई है। अब अगर ये इसके अंदर इंटीग्रल वैल्यू होती, इंटीग्रल वैल्यू जैसे मैंने बताया था वन, तो वन का आंसर कितना आता, ज़ीरो आता है ना। चलो ठीक है, वन का आंसर ज़ीरो आता, टू का आंसर ज़ीरो आता, वो एक अलग बात है। तो आंसर इसका डायरेक्टली कितना आ जाता, ज़ीरो आ जाता। इसका आंसर डायरेक्टली कितना आता, ज़ीरो। अगर नॉन इंटीग्रल वैल्यू भी है तो ऊपर आपको जो मिलेगा क्या मिलेगा, फाइनाइट सम मिलेगा। क्या मिलेगा, फाइनाइट सम। और अपॉन में एन स्क्वायर बैठा हुआ है और एन की लिमिट कितनी जा रही है, इन्फिनिटी जा रही है, इसलिए इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, ज़ीरो। तो फाइनल आपके आंसर कितना आएगा आपके पास में, फाइनल आंसर आपके पास में आएगा x by two okay आपके पास फाइनल आंसर जो आएगा x by two और कल जो मैंने आपको ट्रिक बताई थी, कल मैंने आपको ट्रिक क्या बताई थी कि यहाँ पे एन की जो हाईएस्ट पावर है ओके देखिए इतना सब कुछ करने के बजाय कल मैंने आपको ट्रिक बताई थी इस तरीके के फंक्शन की ग्रेटेस्ट इंटीजर में कि ऊपर x लिख दो और नीचे जो n की हाईएस्ट पावर है वो लगा दो, बस हो गया। इतना आपको करना है। यहाँ पे n की हाईएस्ट पावर कितनी दिख रही है? टू है, तो आप टू लगा दीजिए। कल मैंने आपको यही बताया था, ठीक है ना। तो ठीक है, डन। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन हम कर सकते हैं। Thank you so much. ये वाला हो गया, अगला करते हैं, डन। चलिए मित्रों अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, ये भी PYQ है, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन आपको दिया गया है कि आपको एस एन मतलब एस इन्फिनिटी फाइंड करना है, इन्फानाइट टर्म्स का आपको सम फाइंड करना है। ओके, आपको सीरीज़ क्या दी गई है? सीरीज़ आपको दी गई है one upon one into two into three plus one upon three into four into five plus one upon four five into six into seven. मतलब जहाँ पे ये ख़त्म होती है वहाँ पे सीरीज़ शुरू होती है। One upon seven into eight into nine, इस तरीके की सीरीज़ दी गई है। आपको इन्फानाइट टर्म्स का सम फाइंड करना है। देखिए कैसे सम फाइंड करेंगे। चार ऑप्शन दिए गए हैं, चारों ऑप्शन में एक पहचान आपके पास में है कि हर ऑप्शन में लॉग टू है। ओके, मतलब मैं चारों ऑप्शन जो मेरे सामने हैं उनमें एक ही पहचान है कि एवरी ऑप्शन में लॉग टू दिखाई दे रहा है, मतलब कि कहीं ना कहीं लॉग टू तो बनेगा इसके आंसर में। ओके, एक थोड़ा सा हेल्प यहाँ पे हमको मिल चुकी है कि लॉग टू बनेगा। चलिए अब सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को, कैसे सॉल्व करना है। देखिए तो सबसे पहले जो हमारा कन्वेंशनल दिमाग जाता है कि इसका एंथ टर्म बनाएं, तो इसका साफ साफ दिख रहा है कि एंथ टर्म जो आपके पास में कितना आ रहा है वो दिख रहा है वन अपॉन, देखिए वन है थ्री है, सो ये क्या है ऑड नंबर्स है, तो ये क्या बनेगा two n minus one. Then इसके बाद क्या है टू है फोर है सिक्स है, तो ये क्या है टू एन है, और अगले भी ऑड नंबर है तो ये क्या है टू एन प्लस वन। ये हमारा जो है कि हमने बना लिया एंथ टर्म, बट इससे आगे कुछ ये होने वाला है नहीं है, है ना, इससे आगे कुछ होने वाला है नहीं। तो मैं कहूँगा ऐसे क्वेश्चन आप रीड बिफोर एग्जाम कैटेगरी में डालिए, मतलब इनको आपको एक बार पढ़ के जाना पड़ेगा। ये थोड़े से ऐसे क्वेश्चन है जिसमें प्रैक्टिस की रिक्वायरमेंट है, बगैर प्रैक्टिस के हम कुछ नहीं कर सकते हैं। देखो कैसे करते हैं इसका सोल्यूशन। तो इसको हम one upon two into three में सबसे पहले हम एक काम करते हैं, टू का डिवाइड करते हैं और टू का ऊपर पूरे में मल्टीप्लाई करते हैं, है ना। तो टू का मल्टीप्लाई देखिए किस किस फॉर्म में करेंगे, यहाँ यहाँ हम इसको लिखते हैं थ्री माइनस वन, क्योंकि टू ही आएगा, upon one into two into three, ठीक है ना। फिर इसके बाद देखिए यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, टू बनाने के लिए फाइव माइनस थ्री, और यहाँ पे क्या बनेगा ना three into four into five. फिर इसके बाद हम क्या लिख सकते हैं one upon seven minus five, और इसको हम लिख सकते हैं five into six into seven and so on. इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं नाइन माइनस सेवन जो कि टू जनरेट करेगा, और यहाँ पे कितना seven into eight into nine. इस तरीके से ये जो सीरीज़ है अप टू कहाँ इन्फानाइट टर्म्स की तरफ प्रोपोगेट होगी। अब देखिए आपको करना क्या है, अब यहाँ से वन अपॉन टू को तो बैठे रहने दीजिए, ओके। अब देखिए अगर आप थ्री, अगर आप थ्री में और वन में इस सीरीज़ को बांट देंगे तो थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, तो कितना बचेगा one upon one into two और minus one upon two into three लिखा जा सकता है, क्योंकि वन तो यूजलेस है, इसको हमने टू इंटू थ्री लिख दिया। प्लस अगर आप फाइव को बांट दें इस सीरीज़ को तो ये कितना बन जाएगा, ये बन जाएगा one upon three into four, और अगर थ्री को काट दें तो वन अपॉन कितना फोर इंटू फाइव। फिर सेवन माइनस फाइव को लिख सकते हैं one upon five into six और minus one upon six into seven. ये देखिए इस तरीके से इस सीरीज को आगे आप बढ़ने दीजिए, ठीक है ना। अब देखिए आप क्या कर सकते हैं यहाँ पे, ये वन अपॉन टू है, अगर आप देखें कुछ जाना पहचाना, ये one upon one into two है, है ना, फिर इसके बाद थ्री इंटू फोर है, फिर फाइव इंटू सिक्स है। इस सीरीज़ को अगर आप उठा लेते हैं तो one upon one into two plus one upon three into four plus one upon five into six plus up to up to infinity तक ये सीरीज़ है। और इसके बाद जो बच गया है, ये बच गया है, ये बच गया है, ये बच गया है, इनको यदि आप लिख दें, है ना, तो कैसे बनेंगे ये इन्फिनिटी के आगे, मतलब इसको एक काम करो, इन्फिनिटी यहाँ मत लिखो नहीं तो कन्फ्यूज़न क्रिएट हो जाएगा। यहाँ तो प्लस चल रहा है इस तरीके से, और पहला माइनस क्या लेकर के आएगा one upon two into three, okay. फिर अगला माइनस क्या लेकर के आएगा one upon four into five, फिर अगला देखिए ये माइनस हो गया, ये माइनस हो गया, हाँ बिल्कुल सही, one upon six into seven. ये इस तरीके से सीरीज़ इन्फिनिटी टर्म्स तक इसको चलने दीजिए। चलिए अब आगे करते हैं इस क्वेश्चन को, ठीक, हाँ यहाँ तक जो है हम लोगों ने इस सवाल को बना लिया था। अब इसके हम आगे जो है इस सवाल को देखते हैं कि क्या होगा इसका। तो अब आप देखिए ये जो सीरीज़ आपके सामने है one upon one into two, one upon two into three, इसको मैं थोड़ा सा एडजस्टमेंट फॉर्म में लिखता हूँ। ये क्या बन सकती है, ये बन सकती है one upon one minus one upon two, साफ साफ दिख रहा है टू वन जा टू माइनस वन बन जाएगा। और ये कितनी बन सकती है, ये बन सकती है one upon three minus one upon four plus one upon five minus one upon six, ठीक है ना, बिल्कुल सही है, ये बन चुकी है। अब देखिए प्लस इसको चलने दीजिए, यहाँ पे, यहाँ पे क्या बनेगी, देखिए ये माइनस है, है ना, ये पहला टर्म क्या बना हुआ है माइनस। अगर आप माइनस कॉमन ले लेते हो तो ये अंदर ही अंदर क्या बन जाएगी, ये बन जाएगी one upon two into three, मतलब one upon two minus one upon three, ठीक है ना। और फिर कितना आएगा, देखिए माइनस कॉमन है तो plus one upon four minus one upon five, फिर plus one upon six minus one upon seven, ठीक है ना, two three four five six seven ये है। ओके चलिए कोई बात नहीं, बढ़िया है। अब देखिए आपको मैं लॉग टू बताता हूँ, लॉग टू की एक्सपेंशन कैसे निकलेगी। लॉग टू को लिख सकते हो आप log one plus x, okay, log one plus one लिखोगे Log one plus one. Okay, अब देखो लॉग वन प्लस जो एक्स होता है वो क्या हुआ करता है, log one plus x equal to होता है x minus x square by two plus x cube by three minus x की पावर फोर बाई फोर, इस तरीके से ऐसे चलता है। तो अगर आप लॉग वन प्लस वन बोलोगे तो कितना आ जाएगा, देखिए एक्स की जगह कौन बैठेगा वन, है ना, लॉग एक्स की जगह कौन बैठेगा one, one minus one by two plus one by three plus one by four minus one by six, इस तरीके से। यहाँ पे मैंने गलती कर दी है, one upon five minus one upon six आएगा। हाँ, तो इस तरीके से ये सीरीज़ जो होती है आगे कन्वे हुआ करती है। तो देखो ध्यान से, क्या ये सीरीज़ यही बन रही है, वन अपॉन वन तो वन ही होता है, फिर one upon two, one upon three, one upon four, one upon, बिल्कुल सही है। तो ये सीरीज़ बन रही है, मतलब ये क्या बन गया वन अपॉन टू, और यहाँ पर कितना आ जाएगा देखिए वन अपॉन टू, ये हो गया log of two. Okay, bracket में कितना हो गया लॉग ऑफ टू। अब देखो यहाँ पर ये सीरीज़ बनाने के लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, इस माइनस साइन को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है ना, इस माइनस साइन को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और एक वन ऐड करना पड़ेगा। तो अगर मैं एक वन खुद से ऐड कर देता हूँ, अगर मैं एक वन खुद से ऐड कर देता हूँ तो देखो क्या बन जाएगी ये सीरीज़ आगे। और एक चीज़ देखिए, अगर आप वन खुद से ऐड कर रहे हो तो वन आपको सब्ट्रैक्ट भी करना पड़ेगा, क्योंकि आपने प्लस वन किया तो एट लास्ट आपको क्या करना पड़ेगा, माइनस वन भी करना पड़ेगा। अब देखिए आपकी सीरीज़ क्या बन रही है, तो आपकी सीरीज़ बन रही है plus one, okay, minus sign का मल्टीप्लाई कर दोगे तो कितना हो जाएगा minus one by two plus का one by three minus one by four plus का one by five minus one by six plus का वन बाई सेवन। बहुत बढ़िया, ये आपके साथ सीरीज चली जा रही है। ओके, और लास्ट में आपके पास में कितना है, लास्ट में आपके पास है माइनस वन, क्योंकि आपने जो ऐड किया था उसको आपको सब्ट्रैक्ट भी करना है, तो आपके पास लास्ट में एट the end कितना बचा है माइनस वन। आप ध्यान से देखिए ये भी क्या बन चुका है, ये आपका लॉग टू बन चुका है। ये जो सीरीज़ आपकी यहाँ तक चल रही है अप टू इन्फानाइट टर्म्स, ये भी क्या बन चुकी है लॉग टू। ओके, तो मैं इसको यहाँ पर सॉल्व कर देता हूँ समझने के लिए। देखिए ये कितना है वन अपॉन टू है और एक बार लॉग टू है, दो बार लॉग टू है, तो log two plus log two कितना बन गया टू लॉग टू और माइनस का कितना वन। तो आप इसमें टू का डिवाइड कर दीजिए तो कितना हो जाएगा log two minus one by two. तो ये इसका आंसर आएगा। आंसर क्या होगा, log two minus one by two is the correct answer. So it is done. चलिए देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखिए, इंटीग्रेशन का क्वेश्चन है। क्वेश्चन आपके सामने दिया गया है ये लिमिट टू से लेकर थ्री, टू एक्स की पावर फाइव प्लस एक्स की power four minus two x की power three plus two x square plus one, और डिनोमिनेटर में ये दो टर्म आपको दिए गए हैं। ओके, देखिए कैसे करना है इस क्वेश्चन को। इंटीग्रेशन टू से लेकर थ्री, सबके पहले टू एक्स क्यूब कॉमन लीजिए इन दो टर्म से, ये जिनमें टिक लगा हुआ है।
तो टू एक्स क्यूब कॉमन लेंगे कितना बनेगा, एक्स स्क्वायर माइनस वन, और यहाँ पे एक्स स्क्वायर एक्स की power four plus two x square plus one upon में कितना एक्स स्क्वायर प्लस वन और एक्स की पावर फोर माइनस वन। इसको डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए, two x cube x square minus one upon में x square plus one x की पावर फोर माइनस वन, और इधर पे कितना आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर, इधर पे x square plus one x की पावर फोर माइनस वन। अब two x cube x square minus one divide by x की स्क्वायर प्लस वन। अब एक्स की पावर फोर माइनस वन को दो पार्ट में आपने तोड़ लिया, x square minus one x square plus one, जिससे कि एक से एक कैंसिल हो गया। और इधर देखिए यहाँ पे एक्स स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर है, जो कि मैं दो पार्ट में लिख सकता हूँ, x square plus one x square plus one, और अपॉन में x square plus one x की पावर फोर माइनस वन को दो पार्ट में लिख दिया, x square plus one x square minus one. चलिए एक्स स्क्वायर माइनस वन को एक्स स्क्वायर माइनस वन से ब्रेक कर दिया तो two x cube upon x square plus one का होल स्क्वायर ये आ गया, और three upon two one upon x square minus one d x, ठीक है, डन, ये हो गया। So I is equals to I one plus I two, इसको मैं दो फॉर्म में लिख सकता हूँ, I one plus I two. अब सबसे पहले मैं I one वाले पार्ट को सॉल्व करता हूँ, two x cube upon x square plus one. तो देखिए मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, two x cube upon x square plus one को, ये पहला वाला जो पार्ट है इसको मैं लिख सकता हूँ x square into two x upon d, x square into two x d x upon x square plus one का होल स्क्वायर। अगर मैं एक्स स्क्वायर प्लस वन को टी ले लेता हूँ तो यहाँ पे d t by d x two x बन जाएगा और टू एक्स डी एक्स जो है इतना वाला जो पार्ट है मेरा क्या बन जाएगा, डी टी बन जाएगा। ओके, तो ये देखिए ये वाला पार्ट मेरे पास बन गया, डी टी बन गया। एक्स स्क्वायर को मैंने क्या रिप्लेस कर दिया, t minus one upon t square, distribute करने पर one upon t minus one upon t square हो गया। ओके, फाइव से लेकर टेन लिमिट चेंज हो चुकी है, और देखिए log t minus minus one upon t मतलब हो जाएगा प्लस वन अपॉन टी, तो upper limit log log ten minus log five, और यहाँ पे देखिए माइनस माइनस प्लस हो गया तो one upon ten minus one upon five, तो log ten upon five log two बन जाएगा, और टू ये कितना बन जाएगा, ये बनेगा एक्चुअली, ये थोड़ा सा मिस्टेक हुई यहाँ से, ये है वन माइनस टू, ओके थोड़ा सही कर दूँ, ये है one minus two upon ten, so that is equals to minus one by ten. तो ये पहला पार्ट आ गया हमारा इंटीग्रेशन का। अब दूसरा पार्ट करते हैं, इस पार्ट को ध्यान रखिएगा, log two minus one upon ten, ठीक है ना। दूसरा पार्ट देखिए आई टू क्या है, आई टू हमारे पास में ये है थ्री अपॉन टू, ये देखिए आई टू अपने पास में ये three upon two x square minus one, जिसको x square minus one square formula लग गया one upon two a log of x minus one upon x plus one, तो one upon two a log x minus one three minus one upon three plus one minus two minus one upon two plus one, so one upon two log three minus two upon four that is equal to one by two minus log one by three, ये कंप्लीट हो गया। ओके, अब देखिए I one और आई टू को ऐड कर दीजिए, तो I one कितना आया था log two minus one upon ten, और आई टू कितना आया one upon two log one by two minus one upon two log one by three, ठीक है ना। देखिए हमको लॉग टू में इसको कन्वर्ट करना है तो मैंने इसको पलट दिया, तो क्या हो जाएगा minus one by two log two हो जाएगा, ये बन गया minus one by two log two, और ये है कितना लॉग टू, और इसको मैंने पलट दिया तो ये कितना बन गया plus one by two log three, ठीक है। ये सब कुछ होने के बाद बस इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो ये देखिए यहाँ तक हम आ गए थे, one log two minus one by two log two plus one by two log three minus one by ten.
तो इसको आप सिंप्लीफाई किया तो log two minus one by two log two that is equal to one by two log two and one by two log three. इसको log one by two common ले लिया तो one upon two log two plus log three और minus one by ten. Solve करने पर वन अपॉन टू कितना हो गया, लॉग सिक्स हो गया, माइनस वन बाई टेन। यही इसका आंसर है करेक्ट। इसको इसी तरीके से हम सॉल्व कर पाएंगे। ओके, सो करेक्ट आंसर कितना, वन बाई टू कॉमन लेने के बाद log one upon log six minus one by five, इस तरीके से इसको हम सॉल्व कर पाएंगे। So that is your answer, done. तो अगर, अगर देखिए वैसे क्वेश्चन बहुत बड़ा गया है, ओके, ये भी पीजीटी एग्जाम का क्वेश्चन आया हुआ है। अगर आपके पास कोई शॉर्ट ट्रिक हो तो ज़रूर बताइए कमेंट करके कि इसको किस शॉर्ट ट्रिक से किया जा सकता है। बाकी मुझे तो ऐसी कोई शॉर्ट ट्रिक इस क्वेश्चन में पर्टिकुलरली समझ में नहीं आ रही है, बस इसको पूरा सॉल्व ही करना पड़ा। इन केस अगर आपको कोई इसकी ट्रिक पता हो तो ज़रूर शेयर करें। Thank you so much. चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए देखिए नेक्स्ट आपका pyq है पीजीटी का, d x upon one plus two sine x upon cos x का आपको इंटीग्रेशन निकालना है। तो क्लास ट्वेल्थ लेवल का क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा सा। देखिए कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। तो करना क्या पड़ता है हमको, साइन एक्स और कॉस एक्स को टेन एक्स की एक्सपेंशन में लिखना पड़ता है टेन एक्स के टर्म्स में। तो साइन एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, two tan x by two upon one plus tan square x by two, ये पुट कर दिया। और कॉस एक्स का होता है one minus tan square x by two one plus tan square x by two, ये पुट कर दिया। देखिए एलसीएम आएगा one plus tan square x by two कितना होता है, sec square x by two बन के ऊपर चला जाएगा। इधर पे कितना हो जाएगा, one plus tan square x by two, two two ज़ा four tan x by two, one minus tan square x by two, tan square x by two से tan x square x by two cancel हो गया। नीचे क्या बच गया, वन नीचे बच गया वन प्लस वन टू और four tan x by two, two common ले लिया तो one plus two tan x by two और इधर कितना आ गया sec square x by two. अब हम क्या करते हैं, one plus two tan x by two को टी ले लेते हैं, टी सपोज कर लेते हैं। तो one plus two tan x by two को हमने टी सपोज कर लिया, तो डिफरेंशिएट करने पर d t by d x equal to one का हो गया zero, two tan x by two का two sec square x by two और वन बाई टू, टू से two cancel, so d t is equal to sec square x by two d x. Okay done. So ये कितना हो जाएगा हमारे पास में, integration I is equal to हो जाएगा one by two sec square x by two d x कितना बन, डी टी बन चुका है, अपॉन में टी, आंसर आ गया log t plus c, one upon two log t plus c. So one upon two log t की वैल्यू कितनी है, टी की वैल्यू है one plus two tan x by two plus c. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका one log of one by two log of two tan x by two plus c. चलिए चेक करते हैं कौन सा ऑप्शन है इसका, one by two log of one plus two tan x by two plus c, मतलब correct option, option number three जो है इसका करेक्ट है। Okay, so this is done. चलिए अगला क्वेश्चन लिखिए, पीजीटी एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन लिखिए, the volume of the cardioid generated, the volume of the solid generated, okay, the volume of solid generated, generated by the revolution, by the revolution of the cardioid, क्या है? कार्डियोइड है। By the revolution of the cardioid, cardioid, okay. क्या है कार्डियोइड? देखिए r is equal to A है ब्रैकेट में वन प्लस कॉस थीटा, इसको आप रोटेट कर रहे हो about the initial line, about the initial line. Initial line के अबाउट आपने रोटेट किया है और आपको बताना है कि कार्डियोइड जो जनरेट होगा उसका वॉल्यूम क्या होगा। ओके, तो ये pgtmath में पूछा गया क्वेश्चन है। देखिए इसके लिए सिंपल आपको फॉर्मूला याद करना चाहिए। इसका जो फॉर्मूला होता है वो याद कर लीजिए। कार्डियोइड का जो वॉल्यूम जनरेट होता है इसका फॉर्मूला हुआ करता है, और यहाँ पर इसकी जो, अ, कर्व की इक्वेशन दी गई है क्या है, है ना, ये जो कार्डियोइड का कर्व दिया गया है रेवोल्यूशन ऑफ द कार्डियोइड, तो यहाँ पर आपको जो कार्डियोइड दी गई है वो कितनी दी गई है, R A, R A bracket में वन प्लस कॉस थीटा। इसको याद रखिए कि ये इक्वेशन क्या है, इसको यूज करना पड़ेगा, R is equal to A one plus cos theta. अब आपको क्या लगाना है फॉर्मूला, देखिए कार्डियोइड जनरेटर का जो वॉल्यूम होता है, जो वॉल्यूम बनता है सॉलिड का, उसका जो वॉल्यूम हुआ करता है वो होता है अल्फा से लेके बीटा, इनिशियल एंगल आपने कहाँ से कहाँ तक रोटेट किया, two by three pi r cube. Okay, r cube याद रखिएगा, two by three pi r cube and sine theta d theta. बस आपको ये फॉर्मूला याद है तो ये क्वेश्चन बन जाएगा। So V is equals to alpha to beta two by three pi r cube. R cube देखिए कितना बन जाएगा, ये है आपका आर, तो ये बन जाएगा ए क्यूब और वन प्लस कॉस थीटा का होल क्यूब, बहुत बढ़िया, और साइन थीटा डी थीटा, ठीक है ना। अब देखिए ये तो सबका सब क्या कांस्टेंट है, तो इसको बाहर ले लीजिए, ओके, और limit alpha to beta change कर दीजिए। क्या है, कॉर्डाइड को एक्सेस के अबाउट रोटेट किया गया है, तो कितना रोटेट किया गया होगा इसका, जीरो टू पाई। चलिए two by three pi a cube आपने बाहर ले लिया है, ओके, आपके पास केवल कितना बच गया है, ये है, और वन प्लस कॉस थीटा और साइन थीटा डी थीटा, ठीक है, ये आपके पास आ चुका है। अब आपको करना क्या है, वन प्लस कॉस थीटा को आप टी ले लीजिए तो ये सॉल्व हो जाएगा, ठीक है ना। वन प्लस कॉस थीटा को आप टी ले लीजिए तो साइन थीटा डी थीटा आपका जो है वो डी टी बन जाएगा। ओके, सो चलो यहीं पर मैं सॉल्व कर देता हूँ। One plus cos theta is equals to t, okay, so d t by d t by d theta is equal to one का हो गया जीरो, और कॉस थीटा का कितना होता है differentiation, minus sine theta. Okay, so यहाँ पे, अ, sine theta d theta is equal to कितना हो गया, माइनस डी टी। तो मतलब जो साइन थीटा डी थीटा है वो कितना हो जाएगा, माइनस डी टी, यहाँ पावर थ्री लगा लीजिएगा। So I is equals to जो आपके पास में वॉल्यूम आ रहा है, आई नहीं है वॉल्यूम, कितना आ रहा है, two by three pi a cube, ये तो ठीक है, two by three pi a cube ये तो चलेगा ही। ओके, इसके बाद में आपके पास में जो, अ, आपके पास में जो वैल्यू है वो पुट कर दो भाई, लिमिट चेंज हो जाएगी। देखिए तो लिमिट साइन जीरो कितना होता है, अपने वन प्लस कॉस थीटा है, हाँ तो one plus cos theta, cos zero कितना होता है, cos zero equal to one होता है, तो ये हो जाएगा अपने पास में वन, और पाई कॉस माइनस वन होता है तो ये कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, है ना, क्योंकि one plus cos pi one minus one add होकर के कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और यहाँ पे sine theta d theta is equals to कितना बन गया अपने पास, माइनस डी टी, तो यहाँ पे लिमिट आएगी minus of d t, sorry variable आएगा minus of d t, okay. And one plus cos theta का क्यूब मतलब ये इसको थोड़ा अरेंज करके लिख दूँ मैं, ये हो जाएगा टी का क्यूब और यहाँ पे माइनस डी टी। तो एक काम मैं करता हूँ, इस माइनस साइन को मैं बाहर ले लेता हूँ, यहाँ पे टी ले लेता हूँ, माइनस साइन को अंदर डिजोल्व कर दीजिए तो लिमिट चेंज हो जाएगी, तो v is equal to two upon three pi a cube, limit change हो गई कितनी, जीरो से लेके वन और टी का क्यूब। तो देखिए इंटीग्रेट कर दो तो टी की पावर कितना आएगा, फोर अपॉन फोर, टी की पावर फोर अपॉन फोर, तो v is equal to two by three pi a cube, t की पावर हम्म, यहाँ पे कितना आ जाएगा, टी की पावर फोर बाई फोर। एक मिनट, थोड़ा सा लिमिट में कहीं गलती तो नहीं है, टी की power four by four, okay yes. तो आपने एक बार फिर से चेक कर लो यहाँ पे है, कि कोई गलती ना हुई हो। One plus cos theta is equals to t आपने ले लिया वन प्लस कॉस थीटा को, तो one plus cos theta t लेने पर जो डिफ्रेंशिएशन इसका बनता है वो कितना बनता है, minus sine theta d theta, तो माइनस साइन थीटा, तो sine theta d theta is equals to कितना हो जाएगा, माइनस डी टी, तो माइनस बाहर ले ली और लिमिट आपकी कितनी बन गई, जीरो से लेके पाई थी, तो लिमिट आपकी जो सेट हो गई है कॉस जीरो पे वन प्लस कॉस जीरो, हाँ ये गलती हुई है, देखिए देखिए लिमिट आप वन प्लस कॉस जीरो आएंगे तो यहाँ पे टू आएगा, यही मिस्टेक हो रही थी यहाँ पे, इसलिए गलती हो, आंसर गलत आ रहा था। टू से लेके zero, because one plus cos zero हो जाएगा टू और ऊपर माइनस वन, अब बिल्कुल सही है, तो लिमिट जो चेंज होगी वो आएगी जीरो से लेके टू, ओके। तो थोड़ा सा चेंज कर लीजिए, टी की पावर फोर बाई फोर और जीरो से लेके कितना है यहाँ पे टू है, ओके। चलिए इसको सॉल्व करते हैं, नेक्स्ट पेज में लेके चलते हैं इसको, नेक्स्ट स्लाइड पे इसको सॉल्व करेंगे। हाँ तो देखिए कैसे सॉल्व होगा ये, आराम से सॉल्व करा करिए, क्वेश्चंस गलत हो जाते हैं कई बार, हमारी स्पीड हमारे लिए उल्टा पड़ जाती है। तो वन बाई ए क्यूब हो गया, टी की पावर फोर तो टू की पावर फोर बाई फोर यानी कि सिक्सटीन है, टू की पावर फोर सिक्सटीन अपॉन कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, ओके, सिक्सटीन अपॉन फोर हो जाएगा ये, और माइनस ये तो जीरो तो जीरो ही रहेगा, तो आंसर इसका देखिए two by three pi a cube, four से कितने बार हो जाएगा फोर, ओके, फोर से कितने बार हो जाएगा, फोर हो गया, तो यहाँ पे इंटू फोर हो गया, तो मैं इसको लिख सकता हूँ टू फोर जा एट बाई थ्री, कितना हो गया ये eight by three pi a cube, तो ये इसका आंसर बनेगा, आंसर है eight by three pi a cube, note कर लीजिए, डन।
चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है two tangent are drawn from the origin to the circle x square plus y square minus fourteen x plus two y plus twenty five equal to zero. तो ये आपके पास एक सर्कल की इक्वेशन दी गई है, कह रहा है कि इसमें जो जीरो जीरो है उससे दो टेंजेंट खींची गई। तो ये डायग्राम मैंने बना दिया, देखिए पॉइंट जीरो जीरो है, इससे दो टेंजेंट आपकी खींची गई सर्कल पे, मतलब एक्सटर्नल पॉइंट है। अब क्या कह रहा है, angle between these two tangent, तो आपको बताना है कि एंगल इन दोनों टेंजेंट के बीच का निकालना। तो अगर मैं इन केस इसका स्लोप और इसका स्लोप निकाल लेता हूँ एम वन एम टू, तो मैं फॉर्मूला लगा करके टेन थीटा वाला मैं क्या निकाल लूंगा, इनके बीच का एंगल निकाल लूंगा। सो क्या करते हैं देखिए यहाँ पे, so this point is zero comma zero. अब मैं क्या करता हूँ कि मैं यहाँ से एक लाइन मान लेता हूँ, ओके, क्योंकि ओरिजिन से चलने वाली लाइन क्या होती है, y equal to m x, so I can suppose the line is m x minus y equal to zero. ये लाइन यहाँ से जा रही है m x minus y equal to zero. अब ये देखिए सर्कल का सेंटर कितना निकलेगा, टू जी और टू एफ करके निकाल लीजिए। सर्कल का centre seven comma minus one यहाँ पे आ रहा है और रेडियस कितनी निकल जाएगी, देखिए g square plus f square minus c का अंडर रूट फॉर्मूले से रेडियस इक्वल टू फाइव आ गई। तो अगर मेरे पास line m x minus y equal to zero है और सेवन कॉमा माइनस वन से अगर मैं परपेंडिकुलर डालूंगा तो रेडियस कितनी आनी चाहिए, फाइव। तो कंडीशन लगा करके परपेंडिकुलर डिस्टेंस का मैंने सॉल्व किया, तो सेवन कॉमा माइनस वन से इस लाइन पर डाली गई परपेंडिकुलर फाइव है, इसको सॉल्व कर दिया। तो इसको सॉल्व करने पर इक्वेशन आ गई। इस इक्वेशन को सॉल्व करने पर फाइनली मेरे पास ये बन चुका है, ये इक्वेशन बन चुका है। अब देखिए ये जो लाइन है इसके अंदर दो m contain है, ओके, एम वन और एम टू, इसके दो रूट्स हैं जो कि दो अलग-अलग लाइंस को रिप्रेजेंट करेंगे, अलग-अलग लाइन को स्लोप करेंगे। तो मैं रूट्स क्यों निकालूं, मैं डायरेक्टली देखता हूं product of the product of the, uh, product of the roots, यानी कि प्रोडक्ट ऑफ द स्लोप। और मैंने प्रोडक्ट ऑफ द स्लोप किया तो m one into m two equal to c upon a that is equal to minus one आ रहा है। इसका मतलब दोनों लाइन एक दूसरे की क्या होंगी, परपेंडिकुलर। तो करेक्ट आंसर इसका कि लाइंस आर परपेंडिकुलर। अच्छा, अगर एक नज़र में मेरे कोई परपेंडिकुलर नहीं देता तो फिर मैं क्या करता, फिर मैं एम वन और एम टू की सेपरेट वैल्यू निकालता और एम वन एम टू की सेपरेट वैल्यू निकालने के बाद मैं टेन थीटा वाला फॉर्मूला लगाता, है ना। टेन थीटा का जो फॉर्मूला हुआ करता है कि टेन थीटा एक्यूट एंगल के लिए मॉड लगा दीजिए, that is equal to m two minus m one upon one plus m one into m two. ये फॉर्मूले को मैं सॉल्व करता और इससे मैं वैल्यू निकाल पाता, ठीक है, डन। चलिए देखिए अब यही जो क्वेश्चन हमने एक इस, इस तरीके की मेथड से किया कि हमने इक्वेशन लाइन के इक्वेशंस निकाले, स्लोप निकाला और m one into m two देखा। अब इसको दूसरे मेथड से करते हैं, देखिए कैसे करते हैं। तो क्वेश्चन में आपके पास दिया गया है कि एक सर्किल है, ठीक है ना, और सर्किल पर ये जो है दो टेंजेंट कुछ इस तरीके से जा रही हैं, ये थोड़ा गलत हो गया, ये देखिए दो टेंजेंट जा रही, ये हमको एंगल निकालना है इसके बीच का। तो देखिए हम क्या करते हैं, ये पेयर ऑफ टेंजेंट होती है और पेयर ऑफ टेंजेंट का जो इक्वेशन होता है, equation of pair of tangent, क्या होता है? S S one equal to T square. तो हम S S one equal to T square के पेयर ऑफ टेंजेंट का हम इक्वेशन निकाल लेते हैं, ठीक है ना। तो S S one equal to T square लगाएँगे और पेयर ऑफ टेंजेंट का इक्वेशन आ जाएगा। देखिए कैसे निकालते हैं एस एस वन, तो जिस पॉइंट से टेंजेंट जा रही है, ओके, वो क्या है, जीरो कॉमा जीरो। और अपने पास जो सर्कल का इक्वेशन दिया गया है वो कितना दिया है, सर्कल का इक्वेशन दिया गया है x square plus y square minus fourteen x plus two y plus twenty five equal to zero. ये हमारे पास सर्कल का इक्वेशन दिया गया है। तो देखिए सबसे पहले हम एस एस वन, तो एस की वैल्यू पुट कर देते हैं, फिर एस वन की वैल्यू पुट कर देते हैं। एस कितना यही है, एस मतलब सर्किल, तो x square plus y square minus का फोर्टीन एक्स, फोर्टीन एक्स प्लस का टू वाई एंड प्लस का twenty five into S one. S one कैसे निकलता है, जो पॉइंट आपके पास है जीरो कॉमा जीरो, इनको आप सर्कल के इक्वेशन में पुट कर दो, मतलब एक्स की जगह जीरो और वाई की जगह जीरो, तो केवल ट्वेंटी फाइव बचेगा इक्वल टू टी। टी मतलब टेंजेंट का इक्वेशन, तो आपको, आपको पता है टेंजेंट का इक्वेशन क्या होता है, x x one y y one, है ना, मतलब जीरो जीरो पॉइंट से टेंजेंट जो जा रही है वो क्या होती है इक्वेशन, टेंजेंट का इक्वेशन क्या बनेगा, एक्स की जगह एक्स एक्स वन, वाई की जगह वाई वाई वन और minus fourteen, okay, x plus x one by two ये हो गया, और प्लस का two y plus y one by two और प्लस का ट्वेंटी फाइव, ये बन गया आपके पास में इक्वेशन, ठीक है। <clears throat> यस, तो इसको सॉल्व कर दीजिए, तो ये हो जाएगा कितना, twenty five times of twenty five times of x square plus y square minus fourteen x plus two y और प्लस ट्वेंटी फाइव इक्वल टू, देखिए टू से सेवन टाइम्स कटेगा तो कितना बन जाएगा, माइनस का सेवन एक्स, ओके, प्लस का वाई, ओके, ये स्क्वायर भी लगा यहाँ पे, मैं भूल गया था, टी स्क्वायर होता है, तो प्लस ट्वेंटी फाइव का होल स्क्वायर, ये देखिए। ओके, चलिए अब इसको हम ओपन करते हैं तो कुछ ये खुल जाएगा। इसको ओपन करता हूँ, देखिए किस तरीके से ओपन होगा। ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर, ये हो जाएगा twenty five y square minus चौदह गुणे पच्चीस, ओके। तो इसको यदि मैं ओपन करता हूँ, <clears throat> सब कुछ ठीक चल रहा है ना, हाँ ठीक है। इसको चौदह गुणे पच्चीस, तो पच्चीस गुणे चौदह कर देता हूँ यहाँ पे, चौदह पंचे सत्तर, कैरी आई सेवन, चौदह दो अट्ठाईस, आठ सात पंद्रह, तीन सौ पचास, तो माइनस का तीन सौ पचास एक्स प्लस कितना पच्चीस दो पचास वाई और प्लस का छः सौ पच्चीस यानी पच्चीस का स्क्वायर इक्वल टू कितना हो गया। चलो इसको ओपन कर दो। अब आप इसको A plus B plus C के होल स्क्वायर से अपन ओपन करते हैं, है ना। तो इसको a plus B plus C के होल स्क्वायर से ओपन करेंगे तो ए स्क्वायर तो forty nine x square plus B square plus y square plus C square and twenty five का square plus two a b तो माइनस हो जाएगा सेवन टू सेवन जा fourteen x y plus two b c तो plus two into fifty y हो जाएगा और टू सी ए तो पच्चीस गुणे सात एक सौ पचहत्तर और डबल माइनस का थ्री फिफ्टी एक्स, ये बन गया इक्वेशन। इसको सॉल्व कर दो, देखो क्या क्या कैंसिल हो जाएगा यहाँ से, पच्चीस का स्क्वायर इधर कैंसिल, इधर cancel, okay, plus fifty y ये कैंसिल, ये कैंसिल, तीन सौ पचास एक्स ये कैंसिल और ये कैंसिल, ठीक है ना। अब आपके पास बच क्या गया, जो बच गया है वो आप लिख दीजिए यहाँ पे। देखिए तो उनचास एक्स स्क्वायर में से पच्चीस एक्स स्क्वायर गए तो यहाँ पर कितना बच गया, चौबीस एक्स स्क्वायर बच गया और वाई स्क्वायर है और ये पच्चीस वाई स्क्वायर है तो माइनस कितना हो जाएगा, चौबीस वाई स्क्वायर, ओके, एंड इसके बाद है माइनस का फोर्टीन एक्स वाई, है ना। तो ये माइनस है, एक मिनट थोड़ा इसको चेक कर लें, माइनस है कि प्लस है ये, तो plus y two b c तो ये हो जाएगा कितना, वन फोर्टीन, हाँ ठीक है, तो माइनस का fourteen x y equal to कितना, जीरो। तो ये रिलेशन मेरे पास आ चुका है। तो twenty four x square plus fourteen x y और minus twenty four y square, इसको यदि सिंप्लीफाई करके लिखूं मैं तो देखिए इक्वेशन कितना बनेगा, ये बनेगा twenty four x square, twenty four x square, okay, minus का फोर्टीन एक्स वाई और माइनस का twenty four y square equal to zero. तो ये क्या है, ये पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन है, ओके, ये पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन है। अब पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन में जो एंगल आपको मिलता है वो टेन थीटा से निकाला जाता है। Tan theta is equal to acute angle equal to two times under root h square minus a b upon a plus b, okay, two times under root h square minus a b upon a plus b. So two times h square मतलब फोर्टीन का square one ninety six minus a into b तो फाइव सेवेंटी सिक्स चौबीस का स्क्वायर हो गया, हम्म, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ये a b upon a plus b. तो देखो ऊपर है एक है, ए है चौबीस और बी कितना है माइनस चौबीस, तो ये कितना हो गया जीरो हो गया, मतलब tan theta is equals to कितना हो गया something upon zero equal to infinity. So theta equals to कितना पाई बाई टू रेडियन और नाइन्टी डिग्री। तो ये इसका पूरा मेथड है इसको सॉल्व करके एंगल निकालने का। इस तरीके से आप जो है एंगल निकाल सकते हैं। तो मेनली यहाँ पे फॉर्मूला आप याद किस क्या याद रखेंगे कि अगर आपके पास में कोई सर्किल है और इस सर्कल में आपने पेयर ऑफ टेंजेंट खींची है, सॉरी ये आपकी जो है पेयर ऑफ टेंजेंट जा रही है, ये टेंजेंट ही कंसिडर कीजिएगा, थोड़ा पेन बहुत स्लिप होता है इस स्लेट पे इसलिए बहुत सिंपल। तो अगर आपके पास कोई पॉइंट है आपके पास एक्स वन वाई वन, तो इससे आपको पेयर ऑफ टेंजेंट निकालना होता है। तो जो इक्वेशन निकलता है पेयर ऑफ टेंजेंट का वो होता है S S one equal to T का स्क्वायर।
तो ये तो पता ही होगा ना कैसे निकालते हैं, T for tangent, T for tangent. तो एक्स एक्स वन से यहाँ पे जो टेंजेंट निकलती है इस तरीके से आपको उनको निकालना पड़ता है। टी यहाँ पे क्या होता है, टी इज इक्वल टू होता है X X one plus Y Y one plus two G यहाँ पे X plus X one by two plus two F.